Hi everybody. In the past 7 to 10 days, you must have seen this topic in various newspapers. Even today, Financial Express में इसके ऊपर एक बहुत बड़ी आर्टिकल है जिसमें कि बहुत अच्छे से उन्होंने एक्सप्लेन कर रखा है कि ये टॉपिक है क्या, इस index के इम्प्लीकेशंस क्या हैं, राइट। तो वो समझने के पहले हम एक बार देख लेंगे, थोड़े से कॉन्सेप्चुअल टर्म्स हैं यहाँ पे, जैसे कि वोलेटिलिटी है क्या। तो किसी मार्केट को हम कब बोलेंगे कि वो बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है, ठीक है, और इसके इम्प्लीकेशंस क्या होते हैं या फिर ये किस वजह से होता है। तो ये सब टर्म्स हमें समझने हैं और हो सकता है इससे एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि जब भी मार्केट से रिलेटेड कोई भी टर्म अगर बहुत न्यूज़ में रहे तो उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। और आ, पिछले बहुत सालों में ऐसे ऐसे टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चंस आते भी रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे कि वोलेटिलिटी है क्या। अब आप ऐसे सोच के देखो कि अगर आपका स्टॉक मार्केट में इंटरेस्ट है, ठीक है, या फिर फाइनेंशियल मार्केट की बात हम ना भी करें, अगर हम अगर हम किसी और चीज़ की बात करें, मान लो कोई ऐसा सामान जिसका प्राइस बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता हो, ठीक है। सो जब भी आप अपने नियर बाय शॉप पे जाते हो तो आपको हर दिन उसकी प्राइस डिफरेंट मिलती है, ठीक है। उस केस में क्या होगा कि जब किसी चीज़ की प्राइस में मूवमेंट बहुत फ्रिक्वेंट हो, उसके प्राइस में फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा हो, तो उस केस में हम बोलेंगे कि the price of that particular commodity is very volatile. Volatile होने के पीछे के रीजंस बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है। अब हम वापस से आते हैं अपने स्टॉक मार्केट के एग्जाम्पल पे। तो स्टॉक प्राइसेस, उनमें मूवमेंट इसीलिए बहुत ज़्यादा होती रहती है because अगर आप रियल टाइम पे भी देखो, जैसे आप नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या फिर बीएसई के साइट पे जाओ तो वहाँ पे आपको दिखेगा कि किसी पार्टिकुलर स्टॉक के लिए कितनी वहाँ पे बिड्स हैं और उसके आस्क प्राइस क्या है। मतलब कि कोई सेल कर रहा है तो कितने प्राइस पे करना चाह रहा है और कोई बाई करना चाह रहा है तो वो कितने प्राइस पे करना चाह रहा है। जब ये दोनों मैच करेंगे तो वहाँ पे फिर वहाँ पे डील एग्जीक्यूट होती है। मेरे बोलने का पॉइंट ये है कि डिमांड एंड सप्लाई ये प्राइस के इक्विलिब्रियम को रीच करने में हेल्प करते हैं। अब डिमांड और सप्लाई ये दोनों जैसे जैसे फ्लक्चुएट करेंगे तो प्राइस फिर उसी हिसाब से फ्लक्चुएट करती रहती है। इसीलिए स्टॉक प्राइसेस वो कभी सेम नहीं रहते, उनमें हमेशा या तो 0.5, 1, 2, 3 ऐसे ऐसे करके उसमें चेंजेस आते रहते हैं। सो, जब हम वोलेटिलिटी की बात करेंगे तो वहाँ पे हम ये देखते हैं पहले कि किस पार्टिकुलर स्टॉक की प्राइस स्टेबल है और किसकी ज़्यादा वोलेटाइल है। यूजुअली मार्केट में ये देखा जाता है कि जो लार्ज कैप्स हैं, लार्ज कैप्स का मतलब क्या हो गया कि अगर मैं इसको बहुत बेसिक ऐसे टर्म्स में बताऊं तो जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जिनकी की मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत हाई है, ठीक है। मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत हाई होने का मतलब ये हो गया कि वैसे कंपनीज का प्रूवन ट्रैक प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है, एज इन कि जो उनका डे टू डे ऑपरेशंस है वो इतना अच्छा हो चुका है कि यूजुअली उसके बारे में लोगों का सेंटिमेंट, इन्वेस्टर्स का सेंटिमेंट बहुत हाई है, इसीलिए बहुत ज़्यादा स्टॉक्स उस, उसके परचेज किए जा चुके हैं और इस वजह से उसकी मार्केट कैप बहुत ज़्यादा ग्रो कर गई है। तो जिन कंपनीज़ के मार्केट कैप बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं या फिर जब वो लार्ज कैप के लार्ज कैप के कैटेगरी में आते हैं, तो ये नोटिस किया जाता है कि उनके प्राइस की मूवमेंट वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करती, ठीक है, as compare to a company जो कि लार्ज कैप नहीं है। जैसे मिड कैप भी हो गया, उसके बाद स्मॉल कैप भी है। तो मान लो कि जो कंपनी सेकेंडरी मार्केट में जस्ट एंटर ही हुई होती है, तो उनको अभी अपना बिजनेस ग्रो करने में बहुत टाइम लगेगा और उसके बारे में सेंटीमेंट ओवरऑल पॉजिटिव हो, इसमें भी काफ़ी टाइम लगता है। तो तब तक क्या होगा कि एक छोटी से छोटी न्यूज़ भी उस कंपनी के स्टॉक को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेगी, मतलब बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट उसका वहाँ पे आता है। लेकिन कोई अगर बहुत बड़ी कंपनी है और छोटी मोटी न्यूज़, वो भले नेगेटिव न्यूज़ ही हो, लेकिन उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा नहीं होता, और होगा भी अगर तो एक हफ्ते दस दिन के लिए होता है, उसके बाद फिर से नॉर्मल प्राइस पे वो अपना मार्केट में ट्रेड होने लगता है। तो फिर वापस से आते हैं हम एग्जाम्पल पे, आ, अपने आज के टॉपिक पे कि वोलेटिलिटी फिर हम इसको कैसे रीड करें, हम इसका कैसे सेंस निकालें, ठीक है। तो होगा क्या कि पास्ट रिकॉर्ड पे, मतलब कि आपने महीने भर का या फिर दो महीने का, एक क्वार्टर का, आपने सारे प्राइसेस पहले नोट किए और उसके बाद आपने वहाँ पे कोई ट्रेंड इस्टेब्लिश करने की कोशिश की कि इसकी प्राइसेस जो हर दिन फ्लक्चुएट हुई हैं, वो चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो, तो पास्ट रिकॉर्ड पे आप क्या करते हो कि फ्यूचर की आ, फ्यूचर की प्रोजेक्शन देते हो कि आने वाले कुछ दिनों में, जैसे आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम बात करेंगे थर्टी डेज़ की, तो India vix index जो निकाला जाता है वो थर्टी डेज़ के होराइजन पे बताता है कि अगले तीस अगले तीस दिन में इसकी प्राइस किस रेंज में हो सकती है। तो मतलब कि पास्ट रिकॉर्ड पे, जो पास्ट आपके पास हिस्टोरिक डेटा है, आपने उसके बेसिस पे देखा और ये पता लगाने की कोशिश की कि नेक्स्ट थर्टी डेज में इसके प्राइस का रेंज क्या हो सकता है। आपने दोनों रेंजेस लिए, ठीक है, आपने लोअर लिमिट भी ली और उसके बाद अपर लिमिट भी ली, और आपने ये ये बोला कि इन्हीं दो लिमिट्स के बीच में इसकी प्राइस रहेगी। तो इसकी जो मीन प्राइस हो गई और वहाँ से lower and lower and upper limit का ये जो गैप रहेगा, हम इसी को बोल सकते हैं बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में कि इसको हम बोल सकते हैं क्या, वोलेटिलिटी, ठीक है। वो कितना ज़्यादा वोलेटाइल है वो डिपेंड करेगा इस बात पे कि उसकी जो मीन प्राइस है वहाँ से लेके लोअर या अपर लिमिट के बीच में गैप कितना है। अब ये गैप जितना ज़्यादा बढ़ता जाएगा वो स्टॉक उतना ही ज़्यादा वोलेटाइल होता है।
यहाँ पे बात समझ में आ गई? ओके, अब ये फिर निकलेगा कैसे? तो हम इसके कैलकुलेशन पे नहीं जाएंगे, बट एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे टूल है जिसको हम बोलते हैं बीटा। अब ये बीटा है क्या, और जिनको मैथ्स बहुत अच्छे से आता होगा तो उनको फिर उनके दिमाग में ये भी आ सकता है एक यहाँ पे कि अगर बीटा है तो कुछ अल्फ़ा भी होगा, तो हम उस पर भी बात करेंगे, लेकिन हम पहले देख लेते हैं बीटा जो कि डायरेक्टली वोलेटिलिटी से रिलेटेड है। अब ये बीटा क्या होता है? सो बीटा एक ऐसा टूल है जिससे कि हम मेजर करते हैं, और मेजरमेंट कैसे होती है वहाँ पे हम नहीं जाएंगे क्योंकि वो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है भी नहीं, लेकिन आप इसके आप इसके आप इसके इंपॉर्टेंस को समझना और ये समझना कि कैसे बीटा के वैल्यू के हेल्प से हम किसी स्टॉक, किसी भी कंपनी के स्टॉक का आई मीन किसी भी कंपनी के स्टॉक के प्राइस का आइडिया लगा पाएंगे कि वो कितना वोलेटाइल है। तो यहाँ पे क्या देखना आप, यहाँ पे आपको समझना रहेगा पहले कि कोई भी कंपनी उसकी एक अपनी इंडस्ट्री होती है। जैसे अगर आप स्टेट बैंक ऑफ india के प्राइस को देखो, आई मीन एसबीआई के स्टॉक प्राइस को देखो, तो उसके प्राइस को तो आप देखते ही हो, साथ ही साथ आप ये भी देखते हो कि ओवरऑल बैंकिंग सेक्टर की परफॉर्मेंस कैसी रही है। ठीक है, यूजुअली कोई भी इन्वेस्टर ये चाहता है कि किसी अगर उसने इंडस्ट्री को पिक किया तो वो देखेगा कि उस इंडस्ट्री में भी ऐसे कौन से कंपनीज हैं जिनके स्टॉक को अगर वो परचेज करे तो उसको लॉन्ग टर्म में या फिर शॉर्ट टर्म में फ़ायदा हो। तो एक तो आपको इंडिविजुअल कंपनी को देखना ही रहता है, साथ ही साथ उसकी बेंचमार्क इंडस्ट्री को भी देखना रहता है। बीटा हमें उसी में हेल्प करेगा। तो बीटा क्या बताता है कि कोई भी कंपनी उसके स्टॉक प्राइस पे, उसके स्टॉक प्राइस में मूवमेंट उसके बेंचमार्क इंडस्ट्री के प्राइस के मूवमेंट के रिस्पेक्ट में कैसे जा रही है। तो अगर ऐसा है कि मान लो कोई इंडस्ट्री उसकी प्राइस में मूवमेंट हुई वन और उसी इंडस्ट्री के किसी कंपनी में प्राइस मूवमेंट हो रही है 1.5, तो मतलब इसका मतलब ये हो गया सिंपली कि वो पार्टिकुलर कंपनी अपने बेंचमार्क index से बहुत ज़्यादा मूव कर रही है। अगर इंडस्ट्री वन से मूव करती है तो इसमें मूवमेंट हो गई 1.5। अब इसको यूज़ करके बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा पैसा भी कमाते हैं। जैसे अगर मान लो मैंने अभी ये बोला कि इंडस्ट्री का मूवमेंट है वन और उस पार्टिकुलर कंपनी की हो गई 1.5, तो ये तो प्राइस में अगर अपवर्ड ट्रेंड है तो ये आपको दिखेगा कि हाँ ये ज़्यादा प्रॉफिट दे रहा है। लेकिन अगर मान लो कि ट्रेंड निगेटिव है, जैसे ओवरऑल पूरे बेंचमार्क index या फिर ओवरऑल पूरे इंडस्ट्री का ट्रेंड अगर नेगेटिव डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे फिर वो कंपनी का डाउनफॉल भी बेंचमार्क के डाउनफॉल से ज़्यादा होगा, यानी उस केस में आपको बहुत ज़्यादा लॉस भी हो सकता है। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि आपने देखा कि ट्रेंड जो पहले डाउनवर्ड था वो धीरे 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 जीरो पे आता जा रहा है, मतलब कि जो बहुत एक लंबा फेज था जिसको हम बोल सकते हैं बियर फेज, ठीक है, बियर फेज ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, उस केस में आप वैसे कंपनीज को ढूंढना चाहोगे जिसकी बीटा की वैल्यू वन से ज़्यादा है।
ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ ही दिनों में जब बीटा, जब, आ, जब जो डाउनवर्ड ट्रेंड था वो मिनिमाइज होते होते जीरो पे आएगा एंड उसके बाद प्राइस में मूवमेंट स्टार्ट होगी फिर, तो उस केस में क्या होगा, ये कंपनी आपको ज़्यादा प्रॉफिट देगी। इसीलिए बीटा को बहुत ही क्लोजली ट्रैक किया जाता है एंड बीटा के हेल्प से लोगों को काफ़ी फ़ायदा भी होता है, राइट। तो ये हो गया बीटा। अच्छा, अब अल्फ़ा क्या है, जो मैं आपको पहले बता रहा था कि अल्फ़ा भी होगा कुछ, तो अल्फ़ा भी होता है। अल्फ़ा का मतलब ये हो गया वहाँ पे कि मान लो कि आपने किसी भी स्टॉक को पहले ट्रैक किया, ठीक है, और आपने उसमें इन्वेस्ट कर दिया, तो आपका कुछ वहाँ पे एक्सपेक्टेड रिटर्न होता है। जैसे मैं अगर किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करूँ तो मैं पहले सोच सकता हूँ कि आने वाले एक महीने में या फिर दो महीने में इस कंपनी के स्टॉक की प्राइस जो अभी मान लो हंड्रेड है, तो हंड्रेड से बढ़ के वो हो सकता है वन ट्वेंटी हो जाए, ठीक है। तो हंड्रेड से बढ़ के अगर वन ट्वेंटी हो जाए तो ये ट्वेंटी परसेंट मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न है, राइट। तो जो भी आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न है आप पहले उसको लिखो, ठीक है। उसके बाद जब मान लो कि वन मंथ कंप्लीट हो जाए या फिर टू मंथ्स कंप्लीट हो जाए, जो भी आपने टाइम फ्रेम ले रखा है वो कंप्लीट होने के बाद जो उस समय की एक्चुअल प्राइस होगी, जिसको कि हम बोल सकते हैं स्पॉट प्राइस, तो उस समय का जो स्पॉट प्राइस होगा आप उसको देख के पहले देखो कि आपका एक्चुअल रिटर्न कितना है, आपका एक्चुअल रिटर्न कितना है। एक्चुअल रिटर्न में से आपको बेसिकली एक्सपेक्टेड रिटर्न माइनस कर देना है, ये आपको देगा अल्फा की वैल्यू, ठीक है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर हम इसको सिंपली इसको हम सिंपली अल्फा भी बोलते हैं, ठीक है। तो अल्फा क्या हो गया, actual return minus expected return. Beta क्या हो गया, बीटा आपको रिटर्न्स के रिस्पेक्ट में बात नहीं कर रहा, मतलब यहाँ पे आपको रिटर्न्स के रिस्पेक्ट में बात नहीं करनी होती। बीटा में बस आपको ये देखना होता है कि आपने जिस स्टॉक को पिक किया है उस स्टॉक की परफॉर्मेंस या फिर प्राइस मूवमेंट उसके इंडस्ट्री के, आई मीन जिस भी जिस भी सेक्टर या इंडस्ट्री की वो कंपनी है उसके रिस्पेक्ट में उस पार्टिकुलर कंपनी के प्राइस मूवमेंट में आपको कैसा ट्रेंड दिख रहा है, बस वो ट्रैक करने के लिए बीटा निकाला जाता है, राइट। ओके। <clears throat> उसके बाद वोलेटिलिटी index, ठीक है, जिसको कि शॉर्ट में vix भी बोला जाता है। सो ओवरऑल अगर आप किसी सेक्टर की बात कर रहे हो, ठीक है, और एवरेज आउट करके आपको अगर निकालना है कि उसमें जितने भी कंपनीज थे तो एक एवरेज बीटा की वैल्यू क्या है, ठीक है, तो कुछ ऐसा ही आपको निकालने को मिलता है थ्रू वोलेटिलिटी index, और ये आपको आइडिया देता है कि कौन सा सेक्टर कितना ज़्यादा वोलेटाइल है, ठीक है।
ये सबसे पहले निकाला था Chicago board of options exchange. तो ये आपको हाईलाइट करके रखना है because यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, एटलीस्ट जीए में तो पूछ ही सकते हैं ये, ठीक है। Chicago board of options exchange, और इस एक्सचेंज के लिए ये index निकालने का काम वो था एस एन पी का, ठीक है, स्टैंडर्ड एंड पुअर। जब ये लॉन्च हुआ था तो उस समय ये क्या करते थे कि, अ, एस एन पी 100 index, यानी जो वहाँ पे टॉप 100, ठीक है, ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट होते थे, तो उनके एवरेज वैल्यू को लेके फिर ये vix index निकालते थे। बाद में इसको कर दिया गया 500, राइट। अच्छा, इसका दूसरा नाम फियर index भी है, या फिर, आ, इसको कभी-कभी आप फियर गॉज के नाम से भी न्यूज़पेपर में पढ़ोगे, फियर गॉज। तो फियर गॉज या फिर फियर index, ये दोनों इसी का नाम है, वोलेटिलिटी index. अभी जैसे सेबी का एग्जाम होगा या फिर आई, आ, या फिर I F S C A का भी है, तो वहाँ पे भी इस टाइप से क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, इस टॉपिक पे क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि ये बार-बार न्यूज़ में आ रहा है, ठीक है। सिर्फ फेज 1 ही नहीं, मतलब फेज 1 के जीए में तो हो ही सकता है, ये फिनांस का पार्ट भी बन सकता है, तो फेज 2 में भी आप इसके ऊपर क्वेश्चन देख सकते हो। ओके, अब हम बात करेंगे india vix index. तो मैंने ये बताया कि जो Chicago board of options exchange है, उन्होंने सबसे पहले ईयर 1993 में ये index निकाला था, राइट। india में ये स्टार्ट हुआ, अ, अराउंड आई थिंक 2008 में स्टार्ट हुआ था india में, और ये स्टार्ट हुआ है किसके लिए? एनएसई के लिए, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। यहाँ पे क्या है, nifty ऑप्शंस आप देख रहे हो, और ऑप्शंस में भी जो nifty 50 के कंपनीज हैं, ठीक है, जो टॉप 50 कंपनीज हैं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में, उनके ऑप्शंस के कॉन्ट्रैक्ट का हमें ये एवरेज बीटा वैल्यू बताता है। ओके, अब यहाँ पे आप एक और फैक्ट देखो, 30 कैलेंडर डेज, मतलब आज के डेट में अगर, आ, india vix index में आपको जो भी नंबर दिखाई देगा वो आने वाले 30 डेज के भीतर, यानी नेक्स्ट 30 डेज की प्राइस मूवमेंट के बारे में बताता है। जो india का vix है वो अराउंड 15 टू 35 के रेंज में फ्लक्चुएट होता रहता है, ठीक है। अभी इसकी वैल्यू ऑलमोस्ट 28 पहुंच गई है, 20 से 28 पहुंच गई है, इसलिए इसके ऊपर बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये हमेशा 15 से 35 के रेंज में ही रहेगा। इसके ऊपर क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी बहुत कम है, लेकिन आप, अ, मैं बस आपको ऐसे समझा रहा हूँ कि ये लगभग 15 से लेकर 35 के बीच में, अ, इसी, इसी रेंज में रहता है। बट बहुत सारे ऐसे भी टाइम्स होते हैं जब इसकी अपर लिमिट ये ब्रीच हो जाए, जैसे जब कोविड आउटब्रेक हुआ तो उस समय इसकी वैल्यू अराउंड 80 पहुंच गई थी, ठीक है, 85 के आसपास। इसी तरह जब भी कोई ऐसा बहुत मेजर इवेंट होता है जो कि मार्केट को एकदम शेक कर दे बिल्कुल, तो उस केस में vix index की वैल्यू वो आपको बहुत ज़्यादा दिखाई देगी, in fact much more than 35, ठीक है। तो जैसे कोविड के टाइम पे ये 80-85 पहुंच गया था, तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में अगर कुछ बहुत ऐसा इवेंट हो जाए तो उस केस में फिर ये 80 या 70, 60 इसके आसपास रह सकता है। अब लास्ट में क्वेश्चन ये है फिर कि अभी ये हो क्यों रहा है, क्योंकि अभी तो आप न्यूज़ में जैसे सुन रहे होगे तो कुछ ऐसा मेजर इवेंट हुआ भी नहीं है। तो अभी फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा हो रही है इस वजह से क्योंकि अभी जनरल इलेक्शंस ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाले हैं, तो अपोजिशन पार्टीज़ वो एक नैरेटिव बना रही हैं कि हो सकता है शायद कि अभी एनडीए को आ, जो 272 का फिगर है, 272 सीट्स आएंगी तभी वो अपने दम पे, ठीक है, मेजोरिटी के थ्रू गवर्नमेंट फॉर्म कर पाएंगे। तो 272 का जो फिगर है, ऐसा अपोजिशन पार्टीज बोल रही हैं कि शायद एनडीए या फिर बीजेपी अलोन वो ये नंबर अचीव ना कर पाए। तो फिर इससे हम इसको इसको I mean India VIX index को या फिर ओवरऑल स्टॉक मार्केट को हम कैसे लिंक करें? अगर एनडीए या फिर बीजेपी गवर्नमेंट नहीं बना पा रही है तो इस index में इतना फ्लक्चुएशन क्यों हो रहा है? फिर उसका भी रीज़न है, और उसके लिए भी आपको न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स, अगर आप रेगुलरली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो ये सब चीज़ें बहुत क्लियर होंगी। अब मिंट में ये आर्टिकल है और बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है, इनफैक्ट ये कल की ही आर्टिकल है। There is a reason why Indian stock market seems to love the BJP. अब इसका रीज़न अगर आप बहुत सिंपल वे में सुनना चाहो तो ये होता है कि जो मार्केट के रिफॉर्म्स हैं, मार्केट के जो रिफॉर्म्स होते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा पिछले कुछ महीनों में, छः सात महीनों में, वो चाहे हमारी Regulatory Bodies हों, ठीक है, आरबीआई हो, सेबी हो, इन्होंने बहुत ज़्यादा क्रैकडाउन किया है मार्केट में, ठीक है। और धीरे धीरे आई मीन अभी अगर हम इसके ऊपर बात करने लग जाएं तो सेशन बहुत लंबा बन जाएगा, लेकिन आप सिर्फ इतना समझो कि जो मार्केट के रिफॉर्म्स हैं वो एनडीए के टाइम पे ज़्यादा होते हैं। वो चाहे वो चाहे टैक्स स्लैब में रिडक्शन हो या फिर मार्केट रिलेटेड, मार्केट लिंक्ड जो रिफॉर्म्स हैं या फिर इनिशिएटिव्स हैं वो बहुत ज़्यादा लिए जाते हैं। तो ओवरऑल मार्केट में एक ऐसा सेंटिमेंट बना हुआ है कि अगर बीजेपी की गवर्नमेंट रिपीट होती है तो स्टॉक मार्केट बहुत अच्छा आगे, आई मीन जब जून में रिजल्ट आता है उसके बाद, तो उसके बाद स्टॉक मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। लेकिन अगर ये गवर्नमेंट रिपीट नहीं होती है तो ऐसा हो सकता है कि जो पहले की पॉलिसीज़ रही थी उस पर शायद सरकार वापस से चली जाए, एंड उस केस में इन्वेस्टर्स को, कंपनीज को हो सकता है बहुत लॉस भी हो। और ये चीज़ आप ऐसे भी समझ सकते हो कि जो हमारा सेंसेक्स है, जो पहले 25,000 के अराउंड होता था, ठीक है, अभी आप एक बार देखना चेक करके, आ, मुझे एग्जैक्ट नंबर याद नहीं है, बट इसमें जो इंक्रीज हुआ है वो बहुत ज़्यादा हुआ है। तो मार्केट में जब बुल सेंटीमेंट बहुत हाई होता है तो इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा आती है। तो कुछ इसी से लिंक करके आपको ये सब समझना होगा कि इस वजह से कि शायद सरकार रिपीट ना हो, इसके लिए लोगों में थोड़ा सा पैनिक हो रहा है। और लोगों में जब भी पैनिक होगा तो vix index, वो चाहे india की हो चाहे यूएस की हो, उसमें फिर नंबर जो मैं बता रहा था कि 15 से 35 के बीच में रहता है, तो ये नंबर फिर बढ़ता जाता है। तो मतलब फियर जितना कम होगा vix index में वैल्यू उतनी ही कम आएगी, फियर जितना ज़्यादा होगा तो index की वैल्यू फिर उतनी ही ज़्यादा बढ़ती चली जाएगी। तो आज के सेशन में इतना ही। जो आपको याद रखना है वो ये कि 30 कैलेंडर डेज इसके लिए प्राइसेस को ट्रैक किया जाता है, ठीक है। अच्छा, nifty के लिए भी, मतलब nifty ने लाइसेंस ले रखा है एसएनपी से टू यूज दिस index, लेकिन जो इसका बेंचमार्क है वो है nifty 50 के जो स्टॉक्स हैं उनके ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर ये प्राइस रखी जाती है, ठीक है। तो india vix index से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें हो गई, nifty 50 के ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट्स, इसको यूज़ करने के लिए जो लाइसेंस मिला है वो कहाँ से मिला है, एसएनपी से। और ओरिजिनली ये index कहाँ का है, तो वो है शिकागो का, Chicago board of options, options exchange. तो ये सब आपको याद रखना पड़ेगा, यहाँ से क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, राइट। तो आज के सेशन में इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।